StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का StudyIQ के इस चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट और एजुकेटर दीपांशु सिंह, और आज हम बात करने वाले हैं जिस मुद्दे के बारे में, यह है ब्रह्मोस मिसाइल को लेके। जैसा कि आप जानते हैं कि 9 मार्च 2022 को भारत ने गलती से Pakistan के ऊपर ब्रह्मोस मिसाइल फायर कर दी थी। फॉर्चुनेटली ये था कि उसमें न्यूक्लियर वॉरहेड नहीं था, तो कोई बहुत बड़ा एक्सप्लोजन नहीं हुआ और जान माल का नुकसान नहीं हुआ। बट जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रह्मोस मिसाइल न्यूक्लियर कैपेबिलिटी रखती है और ये वर्ल्ड की फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल भी है, तो उसके बारे में और चर्चा करेंगे। और सबसे बड़ी बात क्या आज निकल के आई है कि जो IAEA international atomic energy agency के जो चीफ हैं, उन्होंने बोला है कि ये Pakistan का जो ये ब्लेम था इंडिया के ऊपर कि इंडिया ने जानबूझ के फायर किया है, वो अब खारिज कर दिया गया है। Pakistan को काफी बड़ा झटका लगा है, इंडिया ये केस जीत गया है कि ये गलती से फायर की गई थी। तो इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये ट्रेजेक्टरी रही है सिरसा हरियाणा के पास से ये ब्रह्मोस मिसाइल फायर हुई थी 9 मार्च 2022 को, जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री का ऑफिशियल स्टेटमेंट अगर आप देखेंगे तो उन्होंने बोला ये एक्सीडेंटली फायर हो गई थी और ये मियां चानू खानेवाल डिस्ट्रिक्ट है पंजाब में, वहां जाके गिरी थी। तो लगभग एक सौ चौबीस किलोमीटर तक ये फ्लाई करी थी और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो बॉर्डर के बहुत पास थी। ये ऑफिशियली Pakistan का जो टीवी है, पीटीवी चैनल ने रिपोर्ट किया है फ्रॉम दी पाकिस्तानी जो ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है उनके मिलिट्री के, पाकिस्तानी आर्मी के। तो ये इंडियन प्रोजेक्टाइल प्रोफाइल है कि ब्रह्मोस मिसाइल कहां से फायर हुई और कहां पे जाके गिरी है। तो इसको लेके भारतीय दूतावास ने भी और जितने भी हमारे डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं या रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी जो हैं, उन्होंने भी खेद जताया था कि ये गलती से फायर हो गई, उसके खिलाफ भी एक्शन लिया गया था कुछ ऑफिसर्स के लिए। तो अगर हम ब्रह्मोस के बारे में बात करें, जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रह्मोस मिसाइल एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। सुपरसोनिक का मतलब होता है कि ये जो साउंड है, जो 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 स्पीड ऑफ साउंड है, उससे 2-3 गुना ज्यादा तेज चलती है, उसको हम लोग मार्क मेजर करते हैं। तो ये faster than the speed of sound है। 3000 केजी से लेके अगर आप देखेंगे 2500 केजी के आसपास इसका मास है और अलग अलग वेरिएंट्स है। शिप लॉन्च्ड वर्जन है, सरफेस लॉन्च्ड वर्जन है, सबमरीन लॉन्च्ड वर्जन है और एयर लॉन्च्ड वर्जन भी है इसका। और लेंथ और डायमीटर की अगर हम बात करें, उसके साथ साथ जो वॉरहेड है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एक न्यूक्लियर वॉरहेड कैपेबिलिटी रखती है और ये एक जॉइंट वेंचर है रशिया और इंडिया के बीच। सो ब्रह्मोस का जो नाम आता है वो ब्रह्मपुत्रा और मॉस्कोवा नदी से निकल के आया है और ये एक जॉइंट वेंचर है between the federal state unitary enterprise NPO Mashinostroyeniya of Russia. तो इसीलिए ये जो एक इंटर गवर्नमेंटल अग्रीमेंट के तहत बनाया गया है।
और ये वर्ल्ड की सबसे पावरफुल और सबसे तेज चलने वाली क्रूज मिसाइल है। अब क्रूज मिसाइल क्या होती है? क्रूज मिसाइल ऐसा होता है कि एक बार जब इसको फायर कर देते हो आप, तो इसको आप थोड़ा बहुत प्लेन की तरह नेविगेट कर सकते हो। वहीं पे जो बैलिस्टिक मिसाइल होती है वो जाती है ऊपर और प्रोजेक्टाइल की तरह नीचे गिरती है, जैसे कि अग्नि मिसाइल वेरिएंट हो गया। तो क्रूज मिसाइल में थोड़ी मैन्यूवरेबिलिटी थोड़ी ज्यादा है। आ, अगर आप देखेंगे जो बैलिस्टिक मिसाइल्स है उनको एक बार आप छोड़ देते हो तो फिर वो थोड़ा बहुत मिनिमम नेविगेशन आप कर सकते हैं। वैसे फायर एंड फॉरगेट वर्जन इसका भी है कि अपने टारगेट को हंड्रेड परसेंट जाके ब्रह्मोस मिसाइल हिट जरूर करती है। तो अब इसमें क्या हुआ है कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के चीफ हैं उनका एक रीसेंट इंटरव्यू आया, उन्होंने बोला है कि हमें भारत के प्रति कभी कोई शंका थी ही नहीं कि वो एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट है और कभी भी ऐसी कोई चीज नहीं करेगा, गलती से फायर हुआ होगा। हम लोग जितनी भी वर्ल्ड में एक्टिविटी होते हैं उसको मॉनिटर करते रहते हैं और भारत के प्रति ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। So quote unquote we are constantly looking at all the situations around the world and of course we look with interest when a very important member state uh, of the IAEA has issues. And the organization did not seek any information for the Indian government of the matter. So Pakistan जो हल्ला बोल कर रहा था कि भारत से पूछो, भारत से पूछो, भारत ने ऐसा कर दिया, ये कर दिया, न्यूक्लियर वॉर हो गया, IAEA ने खुद जो सबसे बड़ी यूएन की ऑटोनॉमस एजेंसी है न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज जो देखती और अपने अंडर सेफगार्ड में रखती, उसके चीफ खुद कह रहे हैं कि हमने भाई भारत पे इतना विश्वास रखते हैं कि हमने भारत से कोई इंफॉर्मेशन मांगी ही नहीं। और ये उन्होंने खुद भी बोल दिया कि भैया जो मिसफायरिंग हुई थी उससे कोई शंका डाउट उठा नहीं और सेफ्टी ऑफ न्यूक्लियर मटेरियल इंडिया में इंटैक्ट है, बल्कि पाकिस्तान को उल्टा ये सोचना चाहिए। तो अगर हम इस स्टेटमेंट को देखें और जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया चीफ का, तो ये क्लियर कट है कि भाई पाकिस्तान का जो ये ब्लेम गेम है ये चलने वाला नहीं है। खैर बहरहाल इंडिया ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए, क्योंकि देखो मिसाइल तो फायर हुई है और गिरी भी है और हादसा हो सकता था जो नहीं हुआ, तो इसलिए इंडिया की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है, रक्षा मंत्रालय ने इंसिडेंट को डीपली रिग्रेटेबल बताते हुए टेक्निकल मैल फंक्शन जो बताया कि एक तकनीकी खामियां हो सकती है जिसकी वजह से ये रूटीन मेंटेनेंस ऑपरेशन के अंदर फायर होगी। और साथ साथ ऐसा भी नहीं है, मतलब भारत सरकार ने और डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक्शन भी लिया जिसमें उन्होंने जो three Indian air force officials थे वहां पे स्टेशन थे उनके उनके खिलाफ एक्शन लेते हुए उनको सस्पेंड भी कर दिया। और पाकिस्तान ने हाउएवर इस इस चीज को जैसा कि वो हमेशा करता है उसको रिजेक्ट कर दिया है कि ये जानबूझ के क्लोजर करना चाहता है, बात छिपाना चाहता है, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन हमें करनी है, एटसेट्रा एटसेट्रा, जो कि सभी लोगों ने खारिज कर दी, चाहे वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी हो या भारत की रक्षा एजेंसीज हो। तो एक और चीज जो IAEA के चीफ ने बोली है कि देखिए इंडिया में अभी आप देखेंगे 22 ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स है जिनकी कंबाइंड कैपेसिटी लगभग 6780 मेगावाट है, जो लगभग टू परसेंट से भी कम है अगर हम इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिकल कैपेसिटी देखें ऑफ 407 गीगावाट। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ काफी पुश कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट मिशंस लॉन्च कर रहा है, हम लोग कार्बन न्यूट्रल की तरफ मूव कर रहे हैं, तो न्यूक्लियर एनर्जी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। और उसी के तहत आप देखेंगे इंडिया ने ऑलरेडी अप्रूव किया हुआ है दस और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो बहुत जल्दी ऑनलाइन आ जाएंगे next to five to ten years.
एंड जनरली पहले आठ से पंद्रह साल लगता था क्योंकि इक्विपमेंट रशिया से आता था, बाकी कंट्रीज से आता था, डिपेंडेंसी थी। अब इंडिया खुद इस कैपेबिलिटीज को डेवलप कर रहा है। तो अब क्या है, बहुत कम समय में टर्न अराउंड टाइम में चार से पांच सालों में ये न्यूक्लियर पावर स्टेशंस बन जाएंगे, जो कि यूजुअली आठ से पंद्रह साल लगते थे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो अगर हम ब्रह्मोस के बारे में कुछ और चीजें देखें, जैसे कि ये क्रूज टर्मिनल स्पीड है पंद्रह किलोमीटर, और सबसे बड़ी बात क्या है कि भारत उन कुछ चुनिंदा देशों में आता है जिसके पास ये न्यूक्लियर ट्रायड है। ट्रायड का मतलब होता है कि तीनों तरीके से, चाहे वो एयरफोर्स हो, मिलिट्री हो, आर्मी हो या नेवी हो, तीनों वर्जन हमारे पास हैं और तीनों न्यूक्लियर कैपेबिलिटी रखने वाले वेपन हमारे पास हैं। सुपरसोनिक स्पीड पे ब्रह्मोस फायर की जा सकती है। अभी सुखोई एम थर्टी मार्क वन से फायर किया गया था, लैंड वर्जन भी है जिसको फायर किया था। सिमिलरली सबमरीन से भी इसको फायर किया जा चुका है। तो ये इंडिया की डिफेंस कैपेबिलिटीज को काफी ज्यादा बूस्ट देता है। ब्रह्मोस की अगर हम बात करें, लो रेडार सिग्नेचर है, रेडार पे पकड़ना बहुत मुश्किल है क्योंकि एक तो स्पीड ऑफ साउंड से बहुत तेज ट्रैवल कर रहा है। मार्क 2.8 का मतलब होता है 2.8 times faster than the speed of sound. 400 से ज्यादा किलोमीटर की इसकी रेंज है। और अभी इसका एक एडवांस वर्जन पे भी काम किया जा रहा है जो और ज्यादा केपेबल हो जाएगा, that is the refined version of BrahMos, जिसकी रेंज और जो न्यूक्लियर वॉरहेड कैपेसिटी भी बढ़ा दी जाएगी। अगर हम ब्रह्मोस का कंपैरिजन करें विद अदर सिमिलर मिसाइल, तो अगर आप देखेंगे डीएफ जो 17 है चाइना के पास है, रशिया के पास जिरकॉन है, एजीएम जो है ये आपका जिसका रेंज 1600 किलोमीटर के आसपास है, similar sort of cruise missiles है। बट ब्रह्मोस की जो कैपेबिलिटी है, ठीक है, ये वन ऑफ द बेस्ट है और स्टैंड आउट करती है अगर आप कंपेयर करें वर्ल्ड की बाकी सारी क्रूज मिसाइल से, बिकॉज ये वर्ल्ड की फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि भारत सरकार ने फिलीपींस और वियतनाम के साथ अग्रीमेंट साइन किया है ब्रह्मोस देने के लिए, और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कदम है चाइना को टैकल करने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं, China one belt one road initiative और मैरीटाइम सिल्क रूट की वजह से भारत को घेरना चाहता है इंडो पैसिफिक में। सिमिलरली चाइना को काउंटर करने के लिए भारत ने स्ट्रैटेजी बनाई है डायमंड नेकलेस। ठीक है, डायमंड नेकलेस कहाँ है कि जो चाइना के इर्द गिर्द जो राज्य हैं, जो स्टेट हैं, जिनकी उनसे नहीं बनती है, उनके साथ अग्रीमेंट साइन करके, जैसे Mongolia, Japan, Vietnam, Singapore, Sabang Indonesia, Assumption Island Seychelles में है, दाकुम पोर्ट, ये सारे स्ट्रेटेजिक पोर्ट्स पे इंडियन नेवी को एक्सेस मिल गया है। मंगोलिया से तो खैर बिकॉज लैंडलॉक्ड है तो वहां पे मिलिट्री की कैपेबिलिटीज हैं। सिमिलरली यहाँ पे एक फारखोर एयरबेस है ताजिकिस्तान में, तो हमने खुद उनको घेरने की कोशिश चालू कर दी है, घेर लिया है इनफैक्ट। तो ऐसा नहीं कि चाइना आज के टाइम पे कुछ भी कर सकता है। और जैसा कि आपने देखा होगा कि रिसेंटली जो जी ट्वेंटी समिट है उसमें बाली जो उसमें जो चल रहा है उसमें पहली बार शी जिनपिंग साहब और प्रधानमंत्री मोदी ने हैंडशेक किया, फॉर्मली मिले हैं face to face after the Galwan incident. तो चाइना के लिए इतना भी आसान अब नहीं रह गया है।
बात करते हैं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बारे में आपके exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसको सेटअप किया गया था as world's atom for peace organisation in 1957। तो ये यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक ऑटोनॉमस संस्था है, ठीक है, ये याद रखिएगा आप लोग, ये ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है विद इन यूएन के अंदर और यूएन जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल को रिपोर्ट करती है। हालांकि इसका जो हेडक्वार्टर है वो वियना ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रिया में सिचुएटेड है और मल्टीपल मेंबर स्टेट्स के साथ काम करती है, उनके न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज को वो सेफगार्ड में रखती है। इसके अंदर आप देखेंगे पैक्ट प्रोग्राम है, ह्यूमन हेल्थ प्रोग्राम है, वाटर अवेलेबिलिटी एनहांसमेंट प्रोग्राम है, international projects on innovative nuclear reactors and fuel cycles है। और इस समय जो राफेल ग्रोसी साहब डायरेक्टर जनरल हैं, जिनके स्टेटमेंट के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, करंटली 175 मेंबर स्टेट्स हैं। तो अब देखिए ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट रहा है कि यूपीएससी ने 2018 के Prelims में इससे रिलेटेड एक सवाल पूछा था कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में इंप्लीकेशन क्या है रैटिफाई करने का एडिशनल प्रोटोकॉल का with the International Atomic Energy Agency. Civilian nuclear reactor जो है वो आईए सेफगार्ड के अंदर आ जाएंगे, मिलिट्री न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन जो है वो इंस्पेक्शन के अंदर आ जाएंगे आईए के अंदर, या कंट्री को जो है वो यूरेनियम खरीदने के लिए न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की मेंबरशिप मिल जाएगी, या कंट्री ऑटोमेटिकली मेंबर बन जाएगा एनएसजी का। अब इसका क्या आंसर होगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, सभी लोग बताइएगा बिकॉज ये इंपॉर्टेंट सवाल रहा है और काफी लोगों का गलत भी हुआ था। मैं थोड़ी सी हिंट आपको दे सकता हूं इसमें कि एक चीज याद रखिए, मिलिट्री चीजें जो है वो कभी भी पूरी तरीके से डिस्क्लोज नहीं की जाती। सो आई होप आपको हिंट मिल गई होगी। आंसर जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और मेरे, अ, जो LIVE FOUNDATION COURSE है StudyIQ को, उसको ज्वाइन करने के लिए आप कोड यूज कर सकते हैं deep live, D double E P, for deeper understanding and deeper understanding of the concepts. Use the code deep live to join my courses, जो कि 18,999 रुपए में मिल जाएगा। Detailed learning, 1000 hours of live classes and mentorship. 30 नवंबर से सुबह 8 बजे हम लोग मिलेंगे ज्योग्राफी की क्लास के लिए। So till next video, thank you so much everyone and जय हिंद दोस्तों।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।